दोस्तों, पिछले ओलंपिया को खत्म हुए अभी एक हफ्ता हुआ है और नेक्स्ट साल के ओलंपिया के लिए अभी से क्वालिफाई शुरू हो गए हैं। यहाँ आफ्टर दी ओलंपिया सबसे पहला शो हमें ब्राजीलियन Mr. Olympia होते हुए दिखा है, जहाँ पे क्लासिक फिजिक हमें रिसेंटली कॉम्पीट किए हुए कुछ एथलीट्स नजर आए हैं, जहाँ पे ऑफकोर्स इस शो को जीता है Ramon डीनो ने। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सेकंड प्लेसर की बात करते हैं जो कि है नियोल डार्विन। दोस्तों, हम लोग इस फैक्ट को जितना जल्दी एक्सेप्ट कर लें उतना बेहतर होगा हमारे लिए कि नियल विदाउट अ डाउट फ्यूचर के सुपरस्टार होने वाले हैं, फ्यूचर के टॉप एथलीट होने वाले हैं क्लासिक फिजिक। दोस्तों, यहाँ पे स्टेज पे हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि साइज में बहुत इजीली मैच कर रहे हैं Ramon डीनो को वो। वहीं structure wise, muscle belly wise, shape wise and most importantly posing wise Ramon Dino से बेहतर नजर आ रहा है इन सब डिपार्टमेंट में ये एथलीट। स्टेज पर हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि अच्छी खासी टक्कर दी है डार्विन ने Ramon डीनो को। दोस्तों, डार्विन हर एक पोज में अपना अनबिलीवेबल एक्सप्रेम प्रेजेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। इस साल का ओलंपिया उनका पहला ओलंपिया था, उनका ओलंपिया डेब्यू था जहाँ पे इलेवेंथ प्लेस की है वो। लेकिन ये बिल्कुल भी खराब बात नहीं है, जिस लेवल का कॉम्पिटिशन, जिस लेवल की जिस लेवल की कॉम्पिटिटिवनेस इस डिवीजन में है और किसी भी डिवीजन में नहीं है दोस्तों इस टाइम। ऐसे में इस एथलीट को क्लासिक फिजिक का फ्यूचर देखना, क्लासिक फिजिक का फेस देखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं हो रहा उनके कमाल की स्ट्रक्चर की वजह से। दोस्तों, बात करते हैं चैंपियन Ramon की। अगेन ओलंपिया से कुछ परसेंट शायद बेहतर हो यहाँ पे फिजिक, डेफिनेटली यहाँ पे उनका टैन काफी ज्यादा लास्ट शो के कंपैरिजन में बेहतर नजर आ रहा है। लेकिन दोस्तों आई थिंक इतनी ज्यादा कन्विंसिंग विन यहाँ पे Ramon डीनो की नहीं थी, इतना ज्यादा इजिली डोमिनेट उन्होंने नहीं किया था जैसा लोग उम्मीद कर रहे हैं। दोस्तों, उनके बाद इलेवेंथ प्लेसर इस डिवीजन का उनको बहुत आराम से मैच कर रहा था ऑन स्टेज और काफी एस्पेक्ट्स में कहीं ना कहीं बेहतर था वो एथलीट। आई थिंक मैं Ramon होता तो इस बारे में मैं जरूर सोचता कि एक टाइम पे जहां मुझे फ्यूचर बोला जा रहा था इस डिवीजन का, वहां आज मैं नॉट सो कॉम्पिटिटिव शो में भी डोमिनेट नहीं कर पा रहा हूँ। दोस्तों, now keeping everything in mind, यहाँ पे Ramon को बहुत ज्यादा कॉन्शियस हो जाना चाहिए, बहुत ज्यादा माइंडफुल और हार्ड वर्किंग हो जाना चाहिए। अगर क्लासिक फिजिक में एज अ टॉप गाय उनको सॉलिडिफाई होना है तो मुझे नहीं लगता आप जजेस उनके खराब पोजिंग झेलेंगे। मुझे नहीं लगता कि स्टेज पर इतनी ज्यादा स्वेटिंग, इतना ज्यादा टैन खराब करने के बाद भी जजेस उनको माफ करेंगे। लेकिन दोस्तों, अच्छी बात यह है कि Ramon डीनो के पास अब पूरा का पूरा एक साल है मेहनत करने के लिए। कई महीने उनके पास अपनी सारी गलतियों को फिक्स करके अपनी वापस से इस डिवीजन में पकड़ बनाने। क्या वो ऐसा कर पाएंगे कि नहीं, ये तो दोस्तों वक्त ही बताएगा। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा। और अगर ये वीडियो आप लोग को अभी तक अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर दीजिए calvezilla Hindi चैनल को। दोस्तों, हाल ही में आईएफबीबी के वाइस प्रेसिडेंट टाइलर मैनियन, जिनका अब एक ट्रेडिशन सा बन गया है हर एक शो के बाद, हर एक बिग कैलिबर शो के बाद, उसमें टॉप एथलीट्स की एनालिसिस कर। दोस्तों, टाइलर ने यहाँ पे classic physique and men's open दोनों कैटेगरी के ऊपर अपनी कमेंट्री की, अपने व्यूज रखे हैं कि किस लिए यहाँ पे ये एथलीट जीता है या किस लिए इस पोज में ये एथलीट बेहतर नजर आ रहा था। लेकिन हम उस पर नजर डालें उससे पहले दोस्तों यहाँ पे एक बहुत बड़ी न्यूज है जिसको कवर करना सबसे जल्दी बहुत जरूरी हो गया है। दोस्तों, दो साल पहले तक इंडस्ट्री के सबसे बेस्ट कोचेस में से नाम हम एक मैट जैनसन का भी सुनते थे। हाल ही में QUINT बीस्टवुड जो कि क्लाइंट रह चुके हैं मैट जैनसन के, उन्होंने काफी ज्यादा एक्सपोजिंग एक वीडियो बनाई है मैट जैनसन के खिलाफ, जहां पे काफी ज्यादा बिहाइंड द सीन्स के बारे में हमें पता चला है। दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहले शुरुआत करते हैं QUINT बीस्टवुड क्रिटिसाइज करने की मैट जैनसन की और उनकी साथ में लास्ट प्रेप, जहाँ पे वो बताते हैं कि प्रेप के दौरान काफी ज्यादा मसल लॉस करके फ्लैट फिजिक उन्होंने अपनी स्टेज पे प्रेजेंट की थी, जिसके बाद उनकी डिसअपॉइंटमेंट बहुत ज्यादा। QUINT यहाँ पे बताते हैं कि शो हारने के बाद बहुत ही बेसलेस और बहुत ही इलॉजिकल रीजंस दिए थे मैट ने यहाँ पे उनको इस हार के। QUINT बताते हैं कि सबसे पहली चीज जो उनको बिल्कुल भी ठीक नहीं लगी मैट जैनसन के अप्रोच की, वो थी बहुत ही steep calorie cutting. Off season में ज्यादा बॉडी फैट कैरी करने की वजह से स्टेज पे चढ़ते टाइम उतने ज्यादा कंडीशन नहीं आ पाएंगे QUINT बीस्टवुड, ऐसा सोच लिया था मैट जैनसन ने, जिसके बाद उनको बहुत ज्यादा एक्सट्रीम डेफिसिट के साथ एक्सट्रीम कार्डियो रोज करवा रहे थे, जिसके बाद रिजल्ट्स हमारे सामने थे, जहां पे मैट की वजह से QUINT की फिजिक स्टेज पे काफी ज्यादा डाउनसाइज होने के साथ साथ उतनी बेहतर कंडीशनिंग में नहीं आई जितना ज्यादा वो आ सकते। फिर उसके बाद मैट बेसलेस डिफेंस करने में QUINT को बोल देते हैं कि उनका स्टेरॉइड्स ही फेक। जिसके बाद QUINT ये भी बताते हैं कि उन्होंने और फिर काफी लोगों से बात जो कि मैट के एक्स क्लाइंट रह चुके हैं, उनमें से कम से कम 11 से 15 लोग थे जिनको मैट फेक स्टेरॉइड्स की कहानी बता के कोई भी क्रेडिबिलिटी ओन नहीं करते थे। दोस्तों QUINT ने काफी ज्यादा मैट के मेथड्स को क्रिटिसाइज किया, लेकिन सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग दो एथलीट्स के बारे में और बात बोली उन्होंने। मैट बताते हैं कि 2023 आर्नोल्ड क्लासिक जब हुआ था, वहां पे भी निक के साथ हम लोग ने ये चीज होते हुए देखी थी कि उनके लेग्स में साइज ओलंपिया के कंपैरिजन में हमें कई गुना कम दिखा था। इस साल शॉन क्लेरिडा की फिजिक वो एक्सट्रीमली फ्लैट और अंडर साइज लेके आए। अगेन जिसके डिफेंस में बेसलेस चीजें बोलते हुए मैट ने अपने डिफेंस में ये रखा था कि जजेस ने ही ऐसा उनसे बोला था करने के, जजेस ने ही बोला था कि हमें शॉन को और ज्यादा कंडीशन देखना है, जिसको काउंटर करने के लिए QUINT ये बोलते हैं कि उन्होंने ये बोला था कि और ज्यादा टाइटर और ज्यादा शार्पर शॉन क्लेरिडा को उनको देखना है, एक फ्लैट शॉन क्लेरिडा को नहीं देखना, जो कि बिल्कुल सही बात है दोस्तों। कहीं पे भी अब गलती हो ना हो, हम लोग इस बात को तो डिनाई नहीं कर सकते कि यहाँ गलती हुई है। QUINT को चले हम मान लेते हैं उससे पहले हम लोग ने स्टेज पे इतनी ज्यादा साइज के साथ नहीं देखा था, तो कहीं ना कहीं हमें दिमाग के अंदर डाउट जरूर हो सकता है इस बात को लेके। लेकिन वही जब हम शॉन क्लेरिडा को देखेंगे, उनके ट्रैक रिकॉर्ड को देखेंगे, उनके इतने सालों से कंसिस्टेंट उनकी पीकिंग को देखेंगे और हम लोग उनकी इस साल की फिजिक को देखेंगे, तो इस बात को एक्सेप्ट करना कि मैट यहाँ पे चूके हैं ये बिल्कुल भी गलत। वहीं दूसरे एथलीट जो कि प्रोबेबली मैट जैनसन के सबसे बड़े एथलीट निक वॉकर, उनके बारे उनके बारे में भी QUINT बीस्टवुड यहाँ पे बात, जहां वो बोलते हैं कि क्यों इतनी देर से इन लोगों ने अनाउंस किया कि वो कॉम्पीट नहीं करें, क्या इतनी देर से उनको पता चला कि उनकी बॉडी ड्रग से रिस्पॉन्स नहीं कर रही है, क्या ओलंपिया से सिर्फ दो ही हफ्ते पहले उनको पता चला कि निक की बॉडी वहां नहीं है जहां होनी चाहिए थी इस टाइम, क्या उनके पास इतना टाइम नहीं था कि वो फिक्स कर पाते कुछ। ये सारे बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स उठाए हैं यहाँ पे QUINT बीस्टवुड ने। और दोस्तों शायद इस लेवल पे इतने बड़े रेप्यूटेड कोच के बारे में हम लोग इतना कुछ पहली बार सुन रहे होंगे, इंडस्ट्री के इतने बड़े कोच के बारे में इतनी डीपेस्ट डार्केस्ट सीक्रेट शायद हम लोग पहली बार सुन रहे होंगे। और सबसे बड़ी बात ये भी है दोस्तों कि हम लोग किस एथलीट के मुंह से ये बातें सुन रहे हैं। हम लोग उस एथलीट से ये सारी बातें सुन रहे हैं जिसका कैरेक्टर इस इंडस्ट्री में काफी अच्छा माना जाता है, जो कि काफी रेप्यूटेड एक bodybuilder है, जिसको आज तक हम लोग ने किसी के भी बारे में उल्टा सीधा बोलते हुए नहीं सुना। वो यहाँ पे अपने एक्स कोच के बारे में, उसकी गलतियों के बारे में ओपनली बात कर रहा है। ये काफी एक इंटरेस्टिंग चीज है। लेकिन दोस्तों इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज ये है कि यहाँ पे अब निक वॉकर क्या करने वाले हैं। दोस्तों मैं अभी इस वीडियो की रिकॉर्डिंग कर रहा था तभी मैंने ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज पढ़ी। दोस्तों क्विंटन और मैट की कंट्रोवर्सी के बीच हमें यह भी पता चल गया है कि निक वॉकर ने भी काम करना छोड़ दिया है मैट जेंसन के साथ। एक कमेंट का रिप्लाई करते हुए यहाँ पे निक वॉकर अपने फैन से कह रहे हैं कि I no longer work with Matt, मैं मैट जेंसन के साथ काम नहीं करता हूँ। दोस्तों इन कोच और एथलीट के बीच में हमने कुछ साल पहले भी लड़ाई होते हुए देखी थी। जैसा हमें याद है उस time Nick Walker Matt Jansen के साथ काम करना छोड़ दिया था, लेकिन इन दोनों की अच्छी पुरानी दोस्ती है तो ये दोनों वापस से काम करने आ गए और बहुत ही जल्द दोस्तों निक इस चीज को कहीं ना कहीं एड्रेस करते हुए हम लोग को सुनने को मिल जाए। इसके लिए आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा calvezilla Hindi चैनल को। दोस्तों अब हम चलते हैं अपने टाइलर मीनियन के एनालिसिस की तरफ, जहां पे सबसे पहले बात करते हैं क्लासिक फिजिक। अब इसमें हम ज्यादा लंबी बात नहीं करेंगे क्योंकि ऐसा कुछ यहाँ पे नया नहीं बोला है टाइलर ने जो अभी तक बोला ना गया हो, जो आप लोगों ने सुना ना हो। लेकिन दोस्तों उनके एनालिसिस से एक बात तो जरूर साफ हो चुकी है, ये सारी फिजिक अगर सेम होती स्टेज पे, ये सारे एथलीट्स ऐसे ही नेक्स्ट ईयर भी आएंगे अगर, और हमें क्रिस बम्स्टेड नहीं दिखे तो चांसेस है कि हमारे next mister Olympia Mike Sommerfeld ही बने। दोस्तों काफी मायनों में टाइलर को यहाँ पे सुनते हुए ये लग रहा था कि वो ये मान रहे हैं कि एक्चुअली वो माइक की फिजिक बेहतर थी CBUM से काफी मायनों में, conditioning wise, symmetry wise, balance wise, aesthetic wise, इन सब में काफी ज्यादा तारीफें की हैं टाइलर ने माइक। टाइलर बोलते हैं Mike was most condition athlete in the show. उसके बाद वो बात करते हैं अर्थ की भी, जहां वो बताते हैं कि अगर अर्थ अपने आर्म्स में काम कर ले, अगर आर्म उनके स्पेशली बाइसेप्स उन एक अच्छी साइज की हो जाए तो वो भी next year classic physique champ बनने की कन्वर्सेशन में सबसे ऊपर वाले एथलीट्स में से होंगे, सबसे टॉप एथलीट्स में से होंगे। वहीं Ramon की भी खराब प्लेसिंग को वो Ramon के खराब टैन का नतीजा बताते हैं। एनीवेज दोस्तों अब हम लोग चलते हैं अपनी ओपन कैटेगरी की तरफ। दोस्तों यहाँ पे पोज बाय पोज एक एक करके क्लियर रीजन बताए हैं उन्होंने कि किस एथलीट को वो हर एक पोज में बेहतर देख। And to be honest guys, हम लोग उनकी चॉइसेस को बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकते, उनके रीजंस को हम लोग बिल्कुल भी इलॉजिकल नहीं बोल सकते। दोस्तों जब ये वीडियो आई थी मैंने उसी टाइम देखी, उस टाइम इस वीडियो के नीचे कमेंट्स ऑन थे जो कि अभी ऑफ हो चुके हैं। हम सब जानते हैं ये किस वजह से हुआ, हम सब जानते हैं कि कितनी ज्यादा इस टाइम टॉक्सिसिटी फैली हुई है bodybuilding के फैंस के बीच, जहां हर एक कमेंट सेक्शन में सिर्फ यही सुनने को मिल रहा है, पॉलिटिक्स दिस पॉलिटिक्स दैट। लेकिन दोस्तों मुझे पर्सनली अभी भी इस साल का इतना ज्यादा आउटरीच समझ नहीं आ रहा है। इससे पिछले कुछ साल इससे कई गुना ज्यादा डिजर्व करते थे आउटरीच, जैसे कि 2023 का Mr. Olympia, यहाँ तक कि 2021 का भी Mr. Olympia आप लोग उठा के देखें। आप बताइए उस शो में सबसे ज्यादा कंडीशन कौन था? सबसे ज्यादा कंडीशन एथलीट 2021 की Mr. Olympia में HADI चुपन थे बाय फार, उससे कई गुना खराब फिजिक बिग रैमी लेके आए थे in terms of conditioning, in terms of his shape. लेकिन उस साल बिग रैमी को रिवॉर्ड किया गया। तब लोग पॉलिटिक्स क्यों नहीं बोल रहे थे? बिकॉज बिग रैमी भी मिडिल ईस्टर्न है एंड HADI भी मिडिल ईस्टर्न है, तो पॉलिटिक्स कहां से बोलेंगे लोग? दोस्तों सच बात तो ये है कि मुझे नहीं लगता यहाँ पे पॉलिटिक्स हुई है। जजेस के डेफिनेटली कुछ ना कुछ पर्सनल बायसेस हो सकते हैं, उस बात को मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर पॉलिटिक्स करनी ही हो तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे सैमसन दाउदा को जीते हुए हम लोग देखते हैं, क्योंकि सैमसन बिल्कुल एक डिजर्विंग एथलीट। दोस्तों यहाँ तक कि अगर हम लोग पीछे और ज्यादा जाएं, 2021 की बजाय अगर 2019 का Mr. Olympia देख, उस साल भी सबसे बेस्ट कंडीशन एथलीट, सबसे बैलेंस एथलीट शायद उस लाइनअप पे HADI चुपन ही, बट उस साल भी इतना आउटरेज नहीं हुआ, तो फिर इस साल क्यों?
एनीवेज, ये सब बातों को अगर साइड में रख के हम लोग यहाँ पे ये देखें कि टाइलर ने एक्चुअली में बोला क्या है इन दोनों एथलीट्स के बारे में, तो सिंपल है, वही चीज बोली है जो मैं काफी पिछली वीडियोस में बोल चुका हूँ। bodybuilding में एक एथलीट को बेस्ट होने के लिए तीन चीजें उसके पास परफेक्ट होनी चाहिए, शेप, साइज एंड श्रेड्स। उसका शेप बेहतरीन हो, उसकी साइज स्टेज पे रीजनेबली सबसे ज्यादा हो और उसकी कंडीशनिंग एटलीस्ट बिलो 5% हो। दोस्तों मुझे लगता है इन सारे क्राइटेरियाज को कोई भी और bodybuilder 2024 की Mr. Olympia की स्टेज पे सैमसन दौदा से बेहतर प्रेजेंट कर रहा था। हर चीज का कॉम्बिनेशन लेके अगर हम लोग दिमाग में एनालाइज करें कि किसके पास इन तीनों का बेस्ट कॉम्बिनेशन था, किस एथलीट के पास सबसे बेहतर शेप होने के साथ साथ सबसे अच्छी साइज के साथ साथ बेस्ट श्रेड्स थे। दोस्तों हम ऐसे बात कर रहे हैं जैसे इस साल सैमसन दौदा की कंडीशनिंग देखने लायक ही नहीं, जो कि सच से बहुत दूर है। हमने पिछले कई Mr. Olympia चैंपियंस को इससे कई गुना ज्यादा बुरी कंडीशनिंग में देखा है Mr. Olympia जीतते हुए, फिर चाहे हम ब्रैंडन करी की बात करें या बिग रैमी की बात करें। मुझे नहीं लगता ये दोनों एथलीट्स कभी सैमसन दौदा के आसपास भी कंडीशनिंग लेके आए थे, बट वो जीते because it is not always about conditioning. मेरी नजरों में दोस्तों कंडीशनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा, लेकिन हर चीज एक लिमिट तक होती है दोस्तों। जब सामने वाला बंदा इतना ज्यादा साइज से ओवरवेलम करेगा, इतना बेहतरीन अपना शेप प्रेजेंट करेगा, तब उस एथलीट के लिए आर्गुमेंट करना जो कि उससे साइज में 50 पाउंड कम है, इसको मैं जस्टिफाई नहीं कर पा रहा हूँ अपने दिमाग। एनीवेज आप लोग कर पा रहे हैं कि नहीं, आप लोग डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा। अगर आप लोग को आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए calvezilla Hindi चैनल को, बेल आइकन दबा दीजिए। चलिए आपसे अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।